जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Force Defence Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे CAPF असिस्टेंट कमांडर का कमांडेंट का जो आपको नोटिफिकेशन आया हुआ है, यू जो कि रिलीज किया जाता है यूपीएससी के द्वारा में, ठीक है। देखो इसका जो नोटिफिकेशन आया हुआ है वो आया हुआ है आपका ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल 2024 को। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन सारे सीडीएस एस्पिरेंट्स के लिए जो बच्चे सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं या कि एफकेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसके सिमिलर बिल्कुल लगभग एक जैसे एग्जाम है आपका यूपीएससी CAPF का, ठीक है। तो इसके बारे में हम पूरी बात करेंगे कि उन बच्चों के लिए कैसे ये एग्जाम बेनिफिशियल है जो बच्चे सीडीएस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। लगभग आप ये मान लो कि 80% जो आपके जीएस का पार्ट है सीडीएस का, बिल्कुल ऐसे कैसे यहाँ पे पार्ट वन आपका यहाँ पेपर आना है आपका। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन सारे बच्चों के लिए, उन सारे वर्दी लवर्स के लिए जो कि सीडीएस या एफकेट प्रिपरेशन कर रहे हैं। आप यहाँ समझो कि ये आप कैसे CAPF के एग्जाम में भी आप यहाँ पे अपीयर हो सकते हैं। देखो CAPF का जो पेपर है आपका, ये असिस्टेंट कमांडेंट, ये आपका रिलीज किया जाता है यूपीएससी के द्वारा, ठीक है। पेपर कौन कौन कराता है आपका, यूपीएससी। ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को इसका नोटिफिकेशन आया हुआ है। लास्ट डेट जो है इसके फॉर्म फिल आउट करने की वो है आपकी चौदह फोर्टीन ऑफ मई 2024, ठीक है। फोर्टीन ऑफ मई 2024 इसकी लास्ट डेट है किसके, CAPF AC की फॉर्म को सबमिट करने की। अब जब समझो, मैं आपको एक बात बताऊं, मतलब बहुत सुनहरे शब्दों में और बहुत अच्छी, मतलब अगर आप समझो इस बात को कि जो असिस्टेंट कमांडेंट होता है ना, डे वन से जैसे ही आप, आप असिस्टेंट कमांडेंट बनते हैं, आप डे वन से ही समझो, आप, आप डे वन से ही क्या कहलाते हैं, आप एक कंपनी कमांडर कहलाते हैं आप डे वन से ही। जैसा आप इसको मैं, मैं यदि आपको और रिलेट कराना चाहूँ तो जैसा हम स्टेट सर्विसेज में देखते हैं एक डीएसपी रैंक होती है पुलिस में, ठीक है। आप ये समझो कि डीएसपी के इक्विवेलेंट रैंक है आपका असिस्टेंट कमांडेंट। और मैं आपको और समझाऊं डिफेंस के टर्म्स में, जो एक आर्मी में एक आपकी रैंक होती है lieutenant colonel, lieutenant colonel rank के इक्विवेलेंट रैंक है आपकी असिस्टेंट कमांडेंट। तो अब यहाँ से आप अंदाजा लगाओ इस बात का कि जो बच्चे सीडीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यदि आप असिस्टेंट कमांडेंट में सिलेक्शन होता है आपका, तो आप समझो आप डायरेक्ट किस रैंक में आप सिलेक्ट होगे और कहाँ किस ग्रेड में जाके आप रुक रहे होगे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ से हर एक बात को समझेंगे। यहाँ से देखो, भारत में है ना, भारत में दो तरह की सर्विसेज होती हैं। भारत में सर दो तरह की सर्विसेज होती हैं। एक होता है आपका, एक होती है आपकी मिलिट्री, ठीक है, एक होती है आपके पैरामिलिट्री। एक होती है आपकी मिलिट्री, एक होती है आपकी पैरामिलिट्री। मिलिट्री के अंदर जो आता, जो आपका आता है इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और आपका इंडियन एयरफोर्स, ये आती है मिलिट्री के अंदर में, ठीक है। पर आज हम बात करेंगे पैरामिलिट्रीज के बारे में। पैरामिलिट्री देखो यहां समझना आप, यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी आई हुई है वो सारी पैरामिलिट्रीज में आप क्या बनते हो, असिस्टेंट कमांडेंट बनते हो आप। आप सारे पैरामिलिट्रीज में, पैरामिलिट्रीज मतलब बीएसएफ, सीआरपीएफ, सबसे चाहेता सीआईएसएफ, आईटीबीपी और आपका एसएसबी, ठीक है।
CISF, ITBP, SSB, मतलब टोटल आपके एक दो तीन चार पांच, ये पांच है आपका टोटल पांच पैरामिलिट्रीज हैं, ठीक है, जहां पे आप क्या बनते हैं, आप असिस्टेंट कमांडेंट बनते हैं। बहुत भाई बम्पर अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, बम्पर वैकेंसीज है 506, सबसे ज्यादा आपकी वैकेंसीज है कहाँ पे आपके बीएसएफ में आपके 186 वैकेंसीज हैं। उसके बाद आपका सी CRPF में सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स में आपके 120 vacancies, CISF central Indian security force आपका 100 वैकेंसी है, आईटीबीपी इंडो तिब्बतन में 58 वैकेंसी है, सशस्त्र सीमा बल में आपका 42 वैकेंसी है, ठीक है। एसएसबी में भी ये आप, ये भी एक बहुत अच्छी नौकरी है एसएसबी की, यदि आप यहाँ पे क्या बनते हैं असिस्टेंट कमांडेंट, ठीक है। तो टोटल 506 आपके वैकेंसीज हैं जो कि CAPF में असिस्टेंट कमांडेंट के लिए लिए जाएंगी। आगे हम बात करते हैं, आप देखो सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है इस वैकेंसी की, जैसे कि आपने, आपको पता होगा कि सीडीएस में ना एक लिमिटेशन है कि सीडीएस में आईएमए में सिर्फ बॉयज जाएंगे, आईएनए में बॉयज जाएंगे, एएफए में बॉयज जाएंगे, ठीक है, सिर्फ ओटीए में कौन कौन जा सकते हैं, मेल फीमेल दोनों जा सकते हैं। जिस तरह से ओटीए में मेल फीमेल दोनों जा सकते हैं सीडीएस के थ्रू, उसी तरीके से यहाँ पे आपका मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ओके, age limit की बात करें, अब देखो age limit ना बिल्कुल मोटा मोटा समझना आप अच्छे से, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, बहुत अच्छे समझना आप इसको। age limit की जो भी आपके जनरल और या कि ईडब्ल्यूएस वाले जो कैंडिडेट है, जनरल और ईडब्ल्यूएस वाले जो कैंडिडेट है, 20 से 25 साल उनकी age limit है। जनरल ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 20 से 25 साल तक की age limit है। उसके बाद 3 साल का एज रिलैक्सेशन है किसके लिए, 3 साल का ओबीसी के लिए, ओबीसी के लिए 3 साल का एज रिलैक्सेशन, मतलब ये हो गया आपका 20 से 28 साल। फिर आपका 5 साल का एज रिलैक्सेशन किसके लिए, एससी और एसटी वालों के लिए, तो ये हो गया आपका 20 से 30 साल। बिल्कुल सधे हुए शब्दों में आप इतनी सी बात ध्यान रखना कि जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 20 से 25 साल तक की एज है जो आपकी लिमिट की गई है, ओबीसी वालों के लिए 20 से 28 साल और एसटी एससी वालों के लिए 20 से 30 साल तक की एज वाले सारे कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आपको स्पेसिफिक होकर बताना चाहूँ, ठीक है, विथ डेट, ये देखो आप यहाँ पे विथ डेट आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, से, जिनका जन्म, जिनका जन्म सेकेंड अगस्त 1999 से लेके, यहां लिख दे रहा हूं मैं, सेकेंड अगस्त 1999 से लेके फर्स्ट अगस्त 2004 के बीच में हुआ है, वो सारे बच्चे, ये, ये जो डेट है ये जनरल और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट के लिए है। जिन सारे बच्चों का जन्म सेकेंड अगस्त 1999 से लेके 1999 से लेके फर्स्ट अगस्त 2004 के बीच में हुआ है, वो सारे जनरल ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब यहां से 3 साल बढ़ा लेना ओबीसी वाले, यहां से 5 साल बढ़ा लेना आपका कौन सा, एसटी एससी वाले, ठीक है। तो आप मोटा मोटा ये डेट्स याद रखो आप, यहां से 3 साल बढ़ जाएगा ओबीसी वालों का, यहां से 5 साल बढ़ जाएगा एसटी एससी वालों का, बस। तो ये हो आपका एज हो गया किसके लिए, मतलब एज क्राइटेरिया हो गया पूरा आपका जो कि डिफाइंड है, ठीक है, किसके द्वारा, यूपीएससी के द्वारा। ओके सर, आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे आप minimum educational qualification, minimum educational qualification, यहाँ पे जो आपका a candidate must hold a bachelor's degree. देखो यूपीएससी जितने भी एग्जाम लेती है ना, यूपीएससी आपके जितने भी एग्जाम लेती है, ठीक है, जैसे आपका आईएएस हो गया, फिर आपका ये CAPF AC हो गया, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्स होती हैं जो कि यूपीएससी द्वारा कंडक्ट कराई जाती हैं। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप एक एजुकेशनल क्राइटेरिया है आपका, वो क्या आपका, आपका मिनिमम क्या होना चाहिए, बैचलर डिग्री आपकी होनी चाहिए, दैट्स इट। आपकी मिनिमम क्या होनी चाहिए, बैचलर डिग्री होनी चाहिए, दैट्स इट। बाकी कोई यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई परसेंटेज का बैरियर नहीं है, आपको फर्स्ट डिवीजन आना है, सेकंड डिवीजन आना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ क्या होना है आपको, आपको बैचलर डिग्री होना है। आप बहुत अच्छे ढंग से क्या बन सकते हैं, असिस्टेंट कमांडेंट पैरामिलिट्री से आप बन सकते हैं, ठीक है। फीस का समझ लेते हैं जल्दी से। एक्सेप्टिंग फीमेल, मतलब फीमेल को कोई फीस नहीं लगेगी, एससी वालों को कोई फीस नहीं देना है, एसटी वालों को कोई फीस यहाँ पे नहीं देना है। तो यहाँ से मोटा मोटा क्या हो गया कि सर फीमेल वालों को कोई फीस नहीं है, एससी एसटी वालों को कोई फीस यहाँ पे नहीं देना है। फीस देना किनको है, फीस देना है किनको, जनरल ईडब्ल्यूएस वालों को और आपका ओबीसी वालों को। कितनी फीस देनी है, मात्र और मात्र दो सौ रुपए, मात्र और मात्र दो सौ रुपए आपको फीस देनी है, that's it. S T S C female को कोई फीस नहीं देनी है, जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी वालों को मात्र और मात्र दो सौ रुपए पे करने हैं, दैट्स इट। आप समझो सिलेक्शन प्रोसीजर, टोटल तीन स्टेज में आपका ये पूरा एग्जाम होता है। मतलब CAPF असिस्टेंट कमांडेंट जो पेपर होता है वो तीन स्टेज में डिवाइडेड है आपका। स्टेज फर्स्ट क्या आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, जो बच्चे रिटर्न क्वालिफाई करेंगे वो कहाँ पे आएंगे, फिजिकल देने आएंगे, फिजिकल, ठीक है। जिन बच्चों का फिजिकल क्लियर होगा उन बच्चों को क्या लिया जाएगा, मेडिकल लिया जाएगा स्टेज सेकंड में, ठीक है। स्टेज सेकंड के अंदर आपके फिजिकल और मेडिकल दोनों आता है, और जो बच्चे फिजिकल मेडिकल दोनों कवर क्लियर कर लेंगे उन बच्चों को क्या होगा आपका इंटरव्यू होगा, उन बच्चों को क्या होगा आपका इंटरव्यू होगा। तो टोटल स्टेज तीन स्टेज है यहाँ पे, आप चार बोल सकते हो उसको, रिटर्न, फिजिकल, मेडिकल और आपका इंटरव्यू, ठीक है। टोटल चार स्टेजेस में आपका ये पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर है आपका। अब समझो Syllabus ऑफ द एग्जामिनेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये समझना आपने के लिए, ठीक। इसमें बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, सर कितने मार्क्स का पेपर होगा, कितने नंबर का पेपर होगा, कितने पेपर होंगे, कितने पार्ट में होंगे, सारी चीजें बहुत अच्छे से मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे। देखो रिटर्न एग्जामिनेशन, रिटर्न एग्जामिनेशन कौन लेगा, यूपीएससी लेगा, ठीक है। कब होल्ड होगा ये, चार अगस्त को, चार अगस्त 2024 को आपका CAPF असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जाम लिया जाएगा चार अगस्त 2024 को, ठीक है। दो, दो डेट आपको ध्यान रखना है। आपका एग्जाम कब होगा, चार अगस्त 2024 को। उसके बाद एग्जाम की लास्ट डेट कब है आपकी, मतलब फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट कब है आपकी, चौदह मई, फोर्टीन ऑफ मई, फोर्टीन मई फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है, और चार अगस्त आपके exam date है। ये दो क्रूशियल डेट्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है। एक छोटी सी नेसेसरी और जरूरी इंफॉर्मेशन, वो सारे वर्दी लवर्स, वो सारे बच्चे जो कि एनडीए, सीडीएस, एफकेट की तैयारी करके इंडियन आर्मड फोर्सेस में अधिकारी बनना चाहते हैं, लेफ्टिनेंट बनना चाहते हैं, सब लेफ्टिनेंट बनना चाहते हैं, फ्लाइंग अफसर बनना चाहते हैं, या कि आपके पास में कोई सी डायरेक्ट एंट्रीज है, जैसे ट्वेल्थ के बाद वालों के लिए टीजीसी हो गया, फिर ग्रेजुएशन के बाद वालों के लिए एसएससी टेक हो गया, टीजीसी, टीईएस हो गया, ट्वेल्थ के बाद वालों के लिए टीजीसी हो गया, या कि नेवी की कोई सी एंट्री आपकी डायरेक्ट एंट्री, ऑब्जर्वर एंट्री हो गया, ऐसे बहुत सारे जो आपकी डायरेक्ट एंट्रीज होती हैं। ऐसे किसी भी एग्जाम की यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं डिफेंस की एग्जाम्स की, तो आप बिल्कुल जुड़िए Force Defence Academy से, या कि आप Indian army GD, Indian army का जो होता है जीडी क्लर्क हो गया, टेक्निकल हो गया, नेवी एसएसआर हो गया, एमआर हो गया, एयरफोर्स एक्सवाई ग्रुप हो गया, इंडियन कोस्ट गार्ड का जीडी हो गया, किसी भी एग्जाम की यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं बिल्कुल जुड़िए आप Force Defence Academy, जो कि इंदौर में सिचुएटेड है, ठीक है। नीचे जो आपका कॉन्टैक्ट नंबर चल रहा है स्क्रॉल बार में, बिल्कुल आप उसको डायल करिए और बहुत अच्छे ढंग से आप अपने तैयारी को यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। आते हैं अपने टॉपिक पे। देखो हम यहाँ बात कर रहे थे तो चार अगस्त को आपका पेपर ले जाएगा। अच्छा यहाँ पे देखो आप, अब यहाँ पे दो पेपर होते हैं, आप समझते हैं यहाँ से आप CAPF AC के दो पेपर होते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, ठीक है। पेपर वन और पेपर टू ऐसा समझ लो आप। पेपर वन, जो पेपर वन का टाइमिंग होगा आपका वो दस से बारह बजे है, सुबह दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक। और जो पेपर टू होगा वो आपका दो से पांच। इस बात का मतलब ये हुआ कि ये आपका वन डे एग्जाम है, ये आपकी वन डे एग्जाम है, ठीक है। दो पार्ट में आपका पेपर होगा, पेपर वन होगा आपका दस से बारह में, पेपर टू होगा आपका दो से पांच में। इतनी सी बात है, वन डे एग्जाम, एक ही दिन में दोनों पेपर आपके खत्म हो जाएंगे, ठीक है। अब समझो ये जो पेपर वन है, ये जो आपका पेपर वन है, ये जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस का टेस्ट है। ये जो पेपर वन है आपका, ये जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस का आपका टेस्ट है। टोटल 250 मार्क्स का पेपर होता है, 125 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। पेपर वन में 125 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 250 मार्क्स का आपका पेपर होता है। इतनी सी बात आप समझना। तो question will be objective multiple choice, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। एमसीक्यू वाले पेपर होंगे, मतलब आपके पास में चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, 125 क्वेश्चन रहेंगे 250 मार्क्स के, ठीक है, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको दिए जाएंगे। क्वेश्चन का जो फॉर्मेट रहेगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में दिए जाएंगे आपको। 125 क्वेश्चन 250 मार्क्स। मैं आपको बता रहा हूं जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड रहा है CAPF AC के रिटन एग्जामिनेशन का, आप यदि 125 में से ना ईमानदारी के साथ 75 क्वेश्चन भी करके आते हैं ईमानदारी के साथ, ठीक है, विदाउट निगेटिव मार्किंग किसी के अलावा, 101% आपका रिटर्न, जो एक्सपीरियंस मेरा कहता है आपका, वो आपका रिटर्न क्लैरिफाई हो जाएगा, ठीक है। देखो आप बहुत सारे यूट्यूब में देखोगे ना, हालांकि उससे कोई मतलब है नहीं, 120 क्वेश्चन मतलब 110 क्वेश्चन करना है, 50 में हो जाएगा, 60 में हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, उससे कोई मतलब नहीं है। मैं आपको बिल्कुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। 125 में से यूपीएससी में जो, जो मेरा एनालिसिस है उसके अकॉर्डिंग यदि आप 75 क्वेश्चन ईमानदारी से करके आते हैं ना, 100% आपका रिटर्न मतलब पेपर वन कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है सर, हम समझ गए। ओके, पेपर सेकंड में आते हैं। पेपर सेकंड में आपका जनरल स्टडीज के क्वेश्चन रहेंगे, फिर आपका एसे और कॉम्प्रिहेंशन। देखो जो पेपर सेकंड होता है ना, इसमें आप मोटा मोटा बात समझो, पेपर सेकंड में आपको एसे, कॉम्प्रिहेंशन और प्रेसी राइटिंग लिखना होता है। जैसे आप क्लास इलेवेंथ में ट्वेल्थ में थे ना, तो हम लोग एसे लिखते थे, एसे लिखते थे, लेटर राइटिंग लिखते थे, सेम वही काम आपको यहाँ पे करना है आपका, ठीक है ना। यहाँ पे आपका ये होगा आपका 200 मार्क्स का। तो पेपर जो आपका वन है ये है आपका 250 मार्क्स का, जो पेपर टू है आपका वो है आपका 200 मार्क्स का। इस बात का मतलब ये हुआ दोनों को मिला के साढ़े चार सौ मार्क्स हो गए। कितने मार्क्स हो गए? साढ़े चार सौ मार्क्स हो गए। 250 मार्क्स का आपका पेपर वन, 200 मार्क्स का आपका पेपर टू, टोटल हो गया आपके 450 मार्क्स।
देखो writing of the essay component in English. अच्छा, जो आप इंग्लिश, जो आप एसे लिखोगे ना, एसे जो आप एसे लिखोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको इंग्लिश में लिखना है कि हिंदी में लिखना है, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री है, आप हिंदी या इंग्लिश दोनों में से किसी एक लैंग्वेज में आपका, आपका एसे को लिखने के लिए। पर यहाँ पे एक समझना इस बात को, the medium of précis writing, पर जो आपको प्रेसी राइटिंग लिखना है, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ किसमें लिखना है आपको, इंग्लिश में लिखना है, ठीक है। एसे को आप हिंदी इंग्लिश दोनों में किसी में लिख सकते हैं, पर आप जो प्रेसी राइटिंग जो आप लिखेंगे या कि लेटर राइटिंग, वो किसमें लिखना है आपको, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में लिखना है। तो तीन बात आप समझ गए, पेपर वन 250 मार्क्स, पेपर टू आपका 200 मार्क्स, ठीक है। पेपर वन में आपका, पेपर वन जो आपका होता है वो आपका एमसीक्यूज होते हैं, 125 क्वेश्चन होते हैं जो कि एमसीक्यू बेस्ड होते हैं। पेपर टू जो होता है आपको वहाँ पे लेटर राइटिंग और आपका एसे लिखना होता है। एसे आपको किसी हिंदी इंग्लिश कहीं भी लिख सकते हैं, पर जो आपको प्रेसी राइटिंग है वो सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें लिखना है, इंग्लिश में लिखना है आपको। ये पूरी बात आपकी क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं इसी में। अब देखो एक जो सबसे ये नोट समझना, there will be minimum qualifying marks separately in each paper, मतलब पेपर वन और पेपर टू दोनों के क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे, वो डिसाइड किया जाएगा यूपीएससी के द्वारा, वो, वो फिक्स करेंगे एग्जाम के बाद उनके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको क्लियरिफाई, क्लियर करने हैं। Paper one will be evaluate, देखो अब यहाँ समझना, paper one will be evaluated first and evaluation of the paper second will be done. देखो इस बात का मतलब ये हुआ कि पेपर सेकंड आपका तभी चेक किया जाएगा जब आप पेपर फर्स्ट को क्या करोगे, पास करोगे। मतलब इस बात को आप ऐसा समझो कि पेपर फर्स्ट आपका हुआ 250 मार्क्स का, कितने मार्क्स का सर हुआ 250 मार्क्स का। मान लो कि यूपीएससी ने सेट किया कि 200, इसने बोल रखा है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, तो मान लो इसने सेट किया कि 250 में से मान लो कि आपका 130 नंबर वाले बच्चे पास हैं, मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग, एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, वो 100 भी हो सकता है, 90 भी हो सकता है, 150 भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, क्योंकि मैक्सिमम क्या है आपके 250। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं कि 130 नंबर उन्होंने क्या लिखा, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखा उन्होंने, तो इसके 130 या कि इसके ऊपर वाले सारे बच्चे क्या होंगे, पास होंगे, और 130 और इससे ऊपर वाले इनके ही सिर्फ कौन सी कॉपी चेक होगी, जो पेपर सेकंड होगा सिर्फ उन्हीं बच्चों की कॉपी चेक की जाएगी जो बच्चे पेपर वन में क्या होंगे, पास होंगे। मतलब उनके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स का जो क्राइटेरिया होगा उसको क्या करेंगे, फुलफिल करेंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये बिल्कुल यहाँ पे लिखा हुआ है नोट में, इस बात को अच्छे से आप समझ के जाना जब आप पेपर देने जाओ तो, ठीक है। तो पेपर टू उसी का चेक किया जाएगा जिस जो पेपर वन में क्या होगा, पास होगा। ओके सर, आगे बढ़ते हैं। अब देखो पेपर वन में आपके 125 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 250 मार्क्स के। पेपर वन का Syllabus क्या क्या है, मतलब पेपर वन जो आपका कंडक्ट होगा, जो आपका 125 एमसीक्यू जो क्वेश्चन रहेंगे पेपर वन के, उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप ये देखो। जनरल मेंटल एबिलिटी, मतलब यहाँ पर इंजीनियरिंग के क्वेश्चन होंगे आपके पास में, general science, physics, chemistry, bio, current events, नेशनल और इंटरनेशनल दोनों होंगे आपके, करंट अफेयर्स, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ये दोनों सब्जेक्ट रहेंगे, मतलब आपका पॉलिटी भी हो गया, इकोनॉमिक्स भी हो गया और जीएस भी हो गया, फिर आपका जियोग्राफी भी है, ठीक है, फिर आपका हिस्ट्री भी है। मतलब मोटा मोटा आप ये समझो कि जो पेपर वन रहेगा ना उसमें आपके history, geography, polity, economics, physics, chemistry, bio, reasoning और कुछ क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स के रहेंगे, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, रेशियो के, प्रपोर्शन के, फिर आपका परसेंटेज के छोटे छोटे क्वेश्चन जो होते हैं वो रहेगा, क्योंकि यहाँ बोला है जनरल मेंटल एबिलिटी, तो रीजनिंग और मैथ्स दोनों के रहेंगे क्वेश्चन। इंग्लिश के क्वेश्चन यहाँ पे नहीं रहेंगे, ध्यान रखना, यहाँ पे इंग्लिश क्वेश्चन यहाँ पे नहीं रहेंगे आपके, सिर्फ आपका। अब देखो इसको आप समझाऊं मैं आपको, तो एक सब्जेक्ट आपका हो गया, एक सब्जेक्ट आपका हो गया मैथमेटिक्स, दूसरा सब्जेक्ट आपका हो गया रीजनिंग, तीसरा सब्जेक्ट आपका हो गया जीके, जीके में आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, फिर आपका जीएस, जीएस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। तो सात सब्जेक्ट ये हो गए, दो सब्जेक्ट आपके ये हो गए, टोटल नौ सब्जेक्ट से मिला के आपके पेपर वन बना होगा आपका। इस बात का आपको ध्यान रखना, बिल्कुल बिल्कुल ब्रॉड तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। पेपर टू में आते हैं हम, essay and comprehension, essay précis writing. अब देखो क्या बोल रहा है आपसे, एसे जो आप लिखोगे ना, जो आप एसे लिखोगे, मैं आपको पहले बता चुका हूं कि एसे को आप हिंदी इंग्लिश अपने कन्वीनियंसी के अकॉर्डिंग आप कहीं भी लिख सकते हैं, मतलब किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, पर वो होगा आपका 80 मार्क्स का। जो एसे लिखा जाता है वो होता है आपका 80 मार्क्स का, ठीक है ना। अब वो डिसाइड करेगा कौन से टॉपिक में आपका क्वेश्चन, मतलब आपका एसे आना है। और जो कॉम्प्रिहेंशन होगा वो होगा आपका 120 मार्क्स का। कॉम्प्रिहेंशन मतलब कॉम्प्रिहेंशन हो गया, प्रेसी राइटिंग हो गया, ये कुछ आपका लैंग्वेज स्किल्स हो गई, इनमें से जो जो आपको लिखना होगा उन सबको मिला के कितने मार्क्स के होंगे आपके 120 मार्क्स का। तो देखो यहाँ पे 80 मार्क्स का एसे हो गया, 120 मार्क्स का आपका कॉम्प्रिहेंशन है कि प्रेसी राइटिंग हो गया। तो यहाँ पे देखो आप, देखो जो पेपर सेकंड था वो था आपका 200 नंबर का, मतलब 200 नंबर में से 80 नंबर का आपका एसे हो गया और 120 नंबर का क्या हो गया आपका प्रेसिव राइटिंग हो गया, फिर आपका कॉम्प्रिहेंशन हो गया और आपका लैंग्वेज स्किल्स हो गई। तो इस तरीके से हो गया आपका 250 marks paper first, 200 marks paper second हो गए। ये पूरा है आपका Syllabus. और रिटन एग्जाम में कितने कितने मार्क्स का पेपर होने हैं, कितने क्वेश्चन यहाँ पे आने हैं आपको। एक हिस्से आपको लिखना है, ध्यान रखना, आपको एक हिस्से लिखना है, मतलब वहां पे दो तीन ऑप्शन रहेंगे, मतलब दो तीन क्वेश्चन रहेंगे, उनमें से एक आपको सिलेक्ट करना होगा और उसको लिखना होगा इंग्लिश या के हिंदी में, ठीक है सर। अब देखो यहां समझ लो, यहां पे आपका जो स्टेज फर्स्ट होती है ना, जो स्टेज फर्स्ट है यहाँ पे देखो आपका स्टेज फर्स्ट थी कि आपकी क्या थी आपकी, ये स्टेज फर्स्ट है आपका, जो आपका स्टेज फर्स्ट है वो क्लियर हो गया, स्टेज फर्स्ट, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन पूरा प्रोसेस हम समझ लिया। अब हम आते हैं कहाँ पे, फिजिकल में। जो बच्चे रिटन क्वालिफाई कर लेंगे वो कहाँ पे आएंगे, फिजिकल में आएंगे। ये देखो candidate who declared qualified in the written examination, जो बच्चे रिटर्न में पास होंगे वो बच्चे कहाँ पे आएंगे, फिजिकल देने आएंगे वो बच्चे। अब देखो फिजिकल में क्या क्या होगा, पीईटी मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्या क्या होगा आपका।
मेल फीमेल दोनों का अलग अलग क्राइटेरिया है, समझना आप। पहले तो ये समझते हैं कि टोटल यहाँ पे चार टेस्ट लिए जाएंगे आपके, कहाँ पे जब आप फिजिकल देने जाएंगे। मैं बता रहा हूँ आपको बहुत आसानी से, यदि आप एक महीने भी रिटर्न निकालने के बाद आप एक महीने भी ग्राउंड जाके प्रैक्टिस कर लोगे थोड़ा थोड़ा भी, तो आप बहुत आसानी से ये जो यहाँ पे पूछे मतलब जिसका टेस्ट होगा आपका फिजिकल का, वो आप बहुत आसानी से क्लियर कर लेंगे, चाहे वो बॉयज हो चाहे वो आपका गर्ल्स हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये तो आपको सोचना ही नहीं है, आप आराम से तसल्ली से पहले पढ़ो, चाहे वो सी डी एस वाले बच्चे हों, एफ वाले हों, उन सारे बच्चों को ये फॉर्म फिल करना है और इसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है आपको। ये मैं बता रहा हूँ, आप एक महीने भी थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस कर लोगे। और Force Defence Academy का खुद के ग्राउंड है, खुद के यहाँ पे कोच हैं, आपको बिल्कुल एक महीने में बहुत सारी हुई कोचिंग दे देंगे, आपको बहुत सही तरीके से आपको ट्रेन कर देंगे। देखो, एक रेस होनी है आपके 100 मीटर की, एक रेस होनी है आपकी 800 मीटर की, मतलब यहाँ पे दो रेस होनी है, एक है आपका लॉन्ग जंप, एक है आपका शॉर्ट पुट जो आपको गोला फेंकते हैं। 100 मीटर रेस मेल को कंप्लीट करनी है 16 सेकंड में और फीमेल कंप्लीट करनी है 18 सेकंड में। उसके बाद 800 मीटर की जो रेस है आपका 800 मीटर, वो मेल को कंप्लीट करनी है 3 मिनट 45 सेकंड में। भाई बहुत टाइम है, बहुत ज्यादा टाइम, मैं बता रहा हूँ आपको, मतलब जैसे M P S I M P की एम पी कांस्टेबल जो होता है वहाँ पे 2:40 टाइम मिलता है आपका, यहाँ पे तो पूरा पूरा आपको 1 मिनट अधिक दिए जा रहे हैं, 1 मिनट अधिक बहुत होता है 800 मीटर के लिए, ठीक है ना। और फीमेल कितने में कंप्लीट करना है, 4 मिनट 45 सेकंड में 800 मीटर की race. Long jump, long jump आपको 4.5 मीटर आपको लॉन्ग जंप आपको जंप करना है, उसके लिए आपको 3 चांस दिए जाएंगे, मेल फीमेल दोनों को। लॉन्ग जंप मेल को करना है 4.5 मीटर, फीमेल को करना है आपका 3 मीटर का लॉन्ग जंप है। शॉर्ट पुट 7.26 केजी का आपको शॉर्ट पुट आपको फेंकना है, ठीक है। ये रहा आपका 7.5 केजी का, 7.26 केजी का आपको ये फेंकना है आपको 3 चांस में, किसके लिए है, सिर्फ मेल के लिए, फीमेल के लॉन्ग ये नहीं है आपका, शॉर्ट पुट नहीं है आपका, ठीक। तो ये पूरा है आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट का क्या क्या, मतलब 100 मीटर, 800 मीटर लॉन्ग जंप और आपका क्या है शॉर्ट पुट है छोटा सा, बहुत आसानी से कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें आपको। फिर मेडिकल, <clears throat> मोटा मोटे बात ये हो गई। देखो जो बच्चे रिटर्न क्वालिफाई कर लिए, जो बच्चे फिजिकल क्वालिफाई कर लिए, अब उन बच्चों का लिए क्या लिया जाएगा, मेडिकल लिया जाएगा। इस तरह लिखा हुआ है यहाँ पे। आगे देखो इंटरव्यू, जो बच्चे फिजिकल पास हो गए, फिर आपका सॉरी जो बच्चे रिटर्न पास हो गए, जो बच्चे फिजिकल पास हो गए, फिर आपका जो बच्चे मेडिकल में पास हो गए, उन सारे बच्चों वो बच्चे उन सारे बच्चों का लिया जाएगा इंटरव्यू लिया जाएगा। पर यहाँ पे ना एक कंडीशन है, समझना आप। कंडीशन ये है, candidate, candidates who are declared qualified in the medical standard test will be called for interview। ये तो एक बात हो गई, ठीक है। पर यहाँ पे कंडीशन समझना आप, दूसरी condition, candidates who are declared medically unfit, जो बच्चे मेडिकली अनफिट हो गए, जो बच्चे मेडिकली अनफिट हो गए, ठीक है, बिफोर द मेडिकल, मतलब जो before the review medical board के द्वारा, ठीक है, उनको भी कॉल लेटर आ सकता है यदि आपको टीआर मिलता है। उसको क्या बोलते हैं, टेम्परेरी रिजेक्शन। यदि आपको टीआर मिला हुआ है तो किसी सर्टेन कंडीशन पे आपको इंटरव्यू का कॉल लेटर आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि यदि आप मेडिकली अनफिट डिक्लेयर कर दिए गए हैं तो आपको इंटरव्यू कॉल लेटर नहीं आएगा, आप यूपीएससी दिल्ली तक जो इंटरव्यू बोर्ड तक वहां तक नहीं पहुंच पाओगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो डिपेंड करेगा कि आपको मेडिकली अनफिट किस कंडीशन पे किए गए हैं, ठीक है। तो सारे बच्चे ध्यान देंगे, अगर आप मेडिकली फिट हैं तब तो आपको जाना ही है, मेडिकली अनफिट हो तो भी यदि आपको टीआर मिला हुआ है तो भी आपको इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा। यहाँ पे ये लिखा हुआ है। ये सारे आपके इंटरव्यू के बेहतरीन यहाँ पे असेसर्स हैं। Force Defence Academy में आके आप इंटरव्यू की तैयारी आप बहुत बेहतरीन ढंग से, बहुत शानदार तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। एक से एक स्पेशलिस्ट है हमारे पास में, करण मनोज, मनोज वर्मन सर, ठीक है, मतलब बहुत एक्सपीरियंस्ड, ठीक है। विकास यादव सर हो गए, कैप्टन सतीश यादव सर हो गए, फिर आपके कैप्टन भूपेंद्र जोशी सर हो गए, फिर आपके कर्नल रवि मुखर्जी सर हो गए। ये सारे एक से एक एक्सपर्ट हैं, धुरंधर हैं अपने अपने फील्ड में। तो यदि आपका इंटरव्यू कॉल आता है, बिल्कुल आप जुड़िए Force Defence Academy से। नीचे आपको नंबर यहाँ पे स्क्रॉल किया गया है, अभी सेव कर लो आप इस नंबर को, ताकि जब आपका कॉल लेटर आए बिल्कुल आपको सोचना नहीं है, आपको जुड़ना है Force Defence Academy से अपने पर्सनल इंटरव्यू के लिए और आपके, आपके फिजिकल के लिए, ठीक है। बाकी सीडीएस वाले बच्चे तो हम मतलब यहाँ पे अपीयर होंगे ही इसमें CAPF में। फिर फाइनल सिलेक्शन पे आते हैं हम। देखो फाइनल सिलेक्शन क्या है, मेरिट लिस्ट। यहाँ पे एक समझना है, यहाँ पे लिखा हुआ है the merit list will be drawn on the basis of marks obtained by the candidates in the written examination, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन, और रिटन एग्जामिनेशन में क्या थे आपके दो पेपर थे, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन कितने का था ये देखो आप, पेपर वन था आपका 250 मार्क्स, पेपर टू था आपका 200 मार्क्स, 250 और आपके 200 मार्क्स, मतलब टोटल 450 मार्क्स के अकॉर्डिंग क्या बनाया जाएगा आपका, आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। तो ये था आपका पूरा डिस्कशन किसके बारे में, CAPF AC के बारे में। Thank you साथियों। तो ये था आपका पूरा डिस्कशन CAPF AC के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को एक्सेस किया। तो I hope आपको ये सारी बातें आप समझ पाए होंगे और यहाँ से कुछ आप सीख पाए होंगे, ठीक है। जुड़ना है आपको Force Defence Academy से और अपनी तैयारी को आप अच्छे ढंग से करते रहिए। जय हिंद साथियों।